Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और आज हम बात करने वाले हैं निफ्टी फिफ्टी के एक दिग्गज स्टॉक विप्रो लिमिटेड के बारे में। दोस्तों आज है पंद्रह नवंबर और स्टॉक की अगर हम बात करते हैं तो साफ तौर से देख सकते हैं कि न्यूट्रल बिहेव करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। ना कोई बड़ी तेज़ी ना कोई बड़ी गिरावट। छः सौ साठ रुपये पैंतालीस पैसे के करीब यहाँ पर स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। सेलिंग प्रेशर यहाँ पर स्टॉक में बना हुआ है, साफ तौर से देख सकते हैं। छः लाख पैंतालीस हज़ार क्वांटिटी अभी तक सेल होती हुई देखी गई है। वहीं बाइंग क्वांटिटी की बात करते हैं तो दो लाख छियानवे हज़ार क्वांटिटी यहाँ पर उठती हुई दिखाई दी है। डिलीवरेबल क्वांटिटी की अगर हम बात करते हैं तो इकतालीस परसेंट के करीब डिलीवरेबल क्वांटिटी यहाँ पर उठाई जा चुकी है। दोस्तों फटाफट से डिस्कस करते हैं इसके चार्ट के बारे में और जानते हैं क्या रणनीति हमें अपना कर चलनी चाहिए। दोस्तों आपके सामने विप्रो लिमिटेड का डेली चार्ट हमने लगाया हुआ है। धीरे धीरे एक अप मूव स्टॉक में बनती हुई दिखाई दे रही है। देखिए छः सौ उनसठ रुपये अस्सी पैसे पर अभी ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। ऊपर की तरफ अगर हम देखें तो देखिए ये स्टॉक एक शानदार हाई लगा कर आ चुका है। सात सौ उनतालीस रुपये अट्ठानवे पैसे का ये स्टॉक ने ऊपर की तरफ हाई लगाया था। यहीं से गिरावट का सिलसिला हमें देखने को मिला था। और देखिए नीचे की तरफ स्टॉक ने एक सपोर्ट बनाया था और वो सपोर्ट है छः सौ सैंतीस रुपये पचास पैसे का सपोर्ट। ये एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट के तौर पर यहाँ पर काम करता हुआ नज़र आ रहा है दोस्तों। लेकिन मैं आपको बता दूं फिर से यहाँ पर एक अपमूव आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों बात करें यहाँ पर रणनीति की कि हमें क्या स्ट्रेटजी यहाँ पर अपना कर चलनी चाहिए। दोस्तों देखिए फ्रेश बाइंग का शानदार मौका यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर आपको बाइंग करने का मौका मिले तो देखिए छः सौ पैंसठ रुपये से लेकर छः सौ सड़सठ रुपये मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। देखिए सिक्स सिक्सटी फाइव रुपीज़ से लेकर सिक्स सिक्सटी सेवन रुपीज़ तक आप फ्रेश बाइंग विप्रो में करके चल सकते हैं। देखिए आपको क्या करना है, एक स्टॉप लॉस यहाँ पर ज़रूर लगा कर चलना है और वो स्टॉप लॉस होने वाला है दोस्तों छः सौ सैंतीस रुपये का स्टॉप लॉस। Six thirty seven rupees का एक छोटा सा स्टॉप लॉस यहाँ पर लगाकर आपको चलना है। दोस्तों टारगेट्स की अगर आप बात करते हैं, यदि अच्छी खासी तेज़ी दिखाता है ये स्टॉक तो जल्द ही सात सौ रुपये के टारगेट को तोड़ता हुआ दिखाई देने वाला है। तो देखिए दोस्तों बिल्कुल अपने पोर्टफोलियो में इस दिग्गज स्टॉक को शामिल रखें यदि पहले से ही आपके पोर्टफोलियो में दिग्गज स्टॉक शामिल है। तो यही रणनीति आपको अपनानी है इस समय विप्रो के अंदर। आप चाहें तो अपनी खुद की एनालिसिस, खुद की रिसर्च ज़रूर कर सकते हैं इन्वेस्ट करने से पहले। तो यही बताने के लिए हमने वीडियो बनाई थी। यदि आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।